मैं हूं नीरज श्रीवास्तव और नजूल की भूमि को लेकर जो विधेयक आना था वो विधान परिषद में पास नहीं हो पाया और अब केशव मौर्य जो डिप्टी सीएम है उन्होंने कहा अगले सत्र में इसे लाया जाएगा। लेकिन क्या इससे गरीबों का नुकसान हो रहा है और क्या इससे जो गरीब हैं वो उजड़ जाएंगे, इसको लेकर विवाद हुआ और सत्ता और विपक्ष के तमाम नेताओं ने इस पर सरकार को ही घेर लिया और यही वजह है कि जो बिल है वो गिर गया विधान परिषद में। क्या लगता है आपको, आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तो क्या लगता है किस तरह से इस बिल का जो विरोध हो रहा है ये जायज़ मानते हैं, सही मानते
बिल्कुल जायज़ है। एक तरफ सरकार आवास देने की बात कर रही है, दूसरी तरफ जो लोग पहले से काबिज है उसको गिराया जा रहा है। और रही बात बिल के विरोध की, खुद बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने भी इस बिल का विरोध कर दिया। तो हम सरकार में बैठे हुए लोग अगर इस तरह के बिल का विरोध कर रहे हैं तो वाकई में बिल में खामियां हैं।
हैं? अच्छा, क्या लगता है जो कहा जा रहा है कि शहर हो चाहे गांव हो, गरीब गरीब जो हैं वो उजड़ जाएंगे, तो ये इसमें सच्चाई कुछ दिख रही है?
बिल्कुल सच्चाई दिख रही है। अब इस तरह के अगर बिल आ जाएंगे तो खड़े खड़े गांव में ऐसे सारे चार सात सौ पाँच पाँच सौ सौ साल पुरानी ज़मीनें हैं जिसका कोई कागजात नहीं है, लोग गांव में डीह की ज़मीन बोलते हैं, वो कहाँ जाएंगे? उनको भी तो उजाड़ दिया जाएगा। रेवेन्यू नापने का अधिकार जो है लेखपाल और एसडीएम को होता नहीं है, तो सरकार कल को कह देगी कि ये भी नजूल की ज़मीन है, तो वो कौन कहाँ लोग जाएंगे?
अच्छा, अगर गोरखपुर की बात करें तो विनोद उपाध्याय चाहे हो और चाहे जो है तमाम और माफिया हैं जिनकी जो नजूल की ज़मीन पर अपना आलीशान बंगला बनाए थे, ढहा दिया गया, तो इस कार्रवाई का भी क्या आप मानते हैं इस कार्रवाई?
एकदम एक कार्रवाई जायज़ है। जो अवैध रूप से कब्जा करके जो उसको राजनीति का प्रॉपर्टी का आ, मतलब व्यवसायीकरण कर दिए, उन पे कार्रवाई तो होनी ही चाहिए। लेकिन जो छोटे छोटे लोग हैं, सौ दो सौ सालों से बसे हुए, झोपड़ी बनाए हुए हैं, मकान दो कमरे की बनाए हुए, उनके लिए वो निकल के कहाँ किस किस तरह से जाएंगे?
चलिए और भी लोग हैं, जान लेते हैं। ये बताइए क्या लगता है नजूल की ज़मीन को लेकर जो विवाद चला, विधान परिषद में गिर गया बिल, तो क्या लगता है अब तो केशव मौर्य कह रहे हैं अगले सत्र में उसको ले आएंगे, पास करेंगे।
देखिए, केशव मौर्य क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं वो अलग विषय है, लेकिन जो सरकार ने जो बिल लाया था वो स्वागत योग्य बिल है। इसलिए स्वागत योग्य है क्योंकि इसमें पक्ष के जितने नेता हैं क्यों विरोध कर रहे हैं, कहीं ना कहीं सवाल है ना कि क्यों विरोध कर रहे हैं। विरोध इसलिए कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं वो नजूल की ज़मीन पे काबिज होंगे तो उनको डर होगा कि ये कानून आ जाएगा तो हमारे हाथ से निकल जाएगा। विपक्ष जो कर रहा है वो तो अलग है, विपक्ष का काम है विरोध करना। लेकिन
अखिलेश यादव ने ट्वीट किया था कि बहुत से भाजपा के ऐसे नेता हैं जिनके बंगले इन्हीं नजूल के ज़मीन पे बने हैं, इसलिए योगी आदित्यनाथ का विरोध ये लोग कर रहे हैं और यही वजह है कि विधान परिषद में बिल को गिरा दिया गया। तो इससे आप सहमत हैं?
बिल्कुल सहमत हैं, जो कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। कहीं ना कहीं उस ज़मीनों पे इन लोग ये लोग काबिज होंगे। हालांकि मेरे पास कोई प्रमाण नहीं है, लेकिन विरोध क्यों हो रहा है? क्या इसके पहले इन लोगों ने मीटिंग नहीं किया था आपस में? क्या कोई बातचीत नहीं हुई थी इस पर? ऐसे ही बिल आ गया।
संजय निषाद कैबिनेट मंत्री हैं सरकार में ही, वो कह रहे हैं अगर ये बिल पास किया गया तो हम लोग को जो जनता है, जो गरीब लोग हैं, वो उखाड़ फेंकेंगे, जब हम उन्हें उजाड़ेंगे तो सरकार को भी उखाड़ फेंकेंगे।
अरे संजय निषाद किस दुनिया में जी रहे हैं? सरकार जमीन जो अगर लेगी तो उस जमीन किसके लिए लेगी? अभी तक संजय निषाद को ये बात नहीं समझ में आ रहा है। तो गरीबों के लिए ही तो बनेगा, मिलेगा गरीबों को ही। माफिया अतीक अहमद की जमीन जो बुलडोजर चला दिया गया और उस पर जो है गरीबों को ही तो मिला है।
गोरखपुर में लगता है विनोद उपाध्याय हों और चाहे और भी जो भूमाफिया है जिनकी ज़मीन खाली हुई है, क्या लग रहा है गरीबों को मिल गई?
गरीबों को मिल गई है या मिलेगी, कुछ ना कुछ उस पर उनकी सरकार की योजना होगी, वो तो आने वाले समय का विषय है।
चलिए और भी लोग हैं, बात कर लेते हैं। क्या लगता है जो नजूल की ज़मीन का विवाद है तो लग रहा है कि कुछ कॉमर्शियल यूज़ में सरकार लेना चाहती है, योगी सरकार की नज़र है ऐसी ज़मीनों पर जिससे उद्यमियों या व्यापारियों को अपने चहेतों को दे पाए?
देखिए, पहले तो ये है कि जो भी बिल आया है, हम लोग गोरखपुर के रहने वाले हैं। योगी जी के हर जो उनकी सोच है, हम सब गोरखपुर वासी उनके साथ हैं, पहली बात। दूसरी बात कि रही नजूल की बात, तो नजूल की ज़मीन अगर अगर कोई इस तरह का अगर कोई कानून बनता है तो न जाने कितने मदरसे, कितनी मस्जिद, कितनी मंदिर, ये सब ध्वस्त हो जाएंगे। अब लिख के रख लीजिए कि कम से कम साठ परसेंट मदरसे, मस्जिद या मंदिर या ऐसे चर्च अगर उसकी नपाई कराइए तो नजूल की ज़मीन पे मिलेंगे। तो जो विरोध हो रहा है वो पक्ष या विपक्ष दोनों, चूंकि हर बिल में किसी का फायदा होता है तो किसी का नुकसान होता है। हम गोरखपुर वाले अपने मुख्यमंत्री योगी जी के साथ हैं, जो भी उनका बिल है, जो भी चीज़ें हैं, हम लोग उनके साथ हैं।
क्या लगता है जिस तरह का अखिलेश ने ट्वीट करके आरोप लगाया है कि ये अपने उद्यमियों, व्यापारियों जो चहेते लोग हैं उनको दे देंगे, कॉमर्शियल यूज़ में दे दे रहे हैं लगातार, तो अब गोरखपुर की काफ़ी नजूल की ज़मीनों को इसीलिए गरीबों से खाली कराया जा रहा है, तो ये आरोप कहाँ तक सही माना?
नहीं, देखिए दो चीज़ है, जो गरीबों का कब्जा जो मौजूद है उसके पीछे भी कोई धन्ना सेठ पीछे होंगे। अगर आप देख लीजिए, वो उनके नाम का कहीं कोई पट्टा नहीं होगा गरीबों के नाम का। निश्चित तौर पर अगर खाली होगा तो उससे फ़ायदा गरीबों का ही होगा, उनके नाम पे वो पट्टा होगा, चाहे उनके नाम का मकान उनको दिया जाएगा। निश्चित तौर पे इसमें कोई दो राय नहीं है। ये कहना अखिलेश जी का या किसी का कि खाली करा करके उद्योगपतियों को देंगे, ऐसा नहीं है।
संजय निषाद ने भी विरोध कर दिया, कहा कि अगर हम इन्हें उजाड़ेंगे तो ये हमें 27 में उखाड़ फेंकेंगे, तो क्या लगता है ये बिल पास होना चाहिए नहीं होना?
तो संजय निषाद कहाँ हमारे पक्ष के कहाँ हैं, तो विपक्ष के हैं। अवसर मिला है तो हमारे साथ हैं वो, अवसर मिला है तो हमारे साथ है। कौन ऐसी भाषा बोलता है जो मंत्री हो, जो अपने भारतीय जनता पार्टी की सरकार में जो हो, वो इस तरह की भाषा बोलेगा?
आपको लगता है पास होना चाहिए बिल?
देखिए, बिल पास हो और उसका सही अगर सदुपयोग हो तो कोई बुराई नहीं है। और भी इसके अलावा भी बहुत से ऐसे बिल हैं जो खाद्य देख में, खाद्य सुरक्षा में देख लीजिए आप, मिलावट कर रहे हैं लोग, उस पर कोई बिल लाना चाहिए। लोगों की जान से खिलवाड़ हो रहा है, क्या लोग सुन नहीं रहे हैं?
चलिए अब ये जान लेते हैं कि जिस तरह से बिल पास होने की बात कर रही है सर, क्या लगता है पहले बसाना चाहिए लोगों को?
है सर।
पहले बसाना चाहिए तब ये नजूल की ज़मीन।
सर पहले बसाना चाहिए उसके बाद जो है फिर ये nazul का मैटर है ये गवर्नमेंट अपना अच्छा समझ रही है। दूसरी बात ये है कि जो गवर्नमेंट बिल लाई है ये बेहतर है। बेहतर है और इसमें गरीबों से ज़्यादा माफियाओं का कब्जा है। माफिया लोग अधिक कब्जा किए हुए हैं तो अगर ये तोड़ करके ज़मीन गरीबों को मिलती है तो बहुत बढ़िया है सर।
बिल्कुल जो कहना है माफियाओं का ज़्यादा कब्जा है और यही वजह है कि माफियाओं के कब्जे की वजह से ज़मीन खाली होगी तो गरीबों का फायदा होगा। क्या लगता है आपको गरीबों का फायदा होगा?
गरीबों का फ़ायदा हो ना हो, लेकिन जो नज़ूल की भूमि जो कब्जा किए हुए हैं तो उनसे नज़ूल की भूमि मुक्त हो जाएगी तो कहीं ना कहीं जनहित में वो काम आएगी। अब जैसे गोरखपुर में ही एक बड़ी नज़ूल की भूमि मुस्लिम मुसाफिर खाने की है, सन 2007 से उसकी जो है वो नज़ूल की भूमि का जो आवंटन होता है वो ख़त्म है। लिया सत्रह साल हो गए, ना प्रशासन के कान पे जूँ रहेंगी और ना सरकार के कान पे जूँ रहेंगी। इतनी बड़ी संपत्ति मुक्त हो जाए, इसके कार्रवाई नहीं हो रही है। तो अब क्या किया, पुराने कानून का पालन हो ही नहीं रहा, नए कानून बना के क्या करेंगे? तो कहीं ना कहीं ये है कि कानून का पालन होना चाहिए, जो भी कानून बने।
देखिए, कानून का पालन होना चाहिए और जो नजूल की ज़मीन है, बहुत से ऐसे लोग हैं गोरखपुर के जिनका कहना है कि अधिकतर ज़मीनों पर भूमाफियाओं का कब्जा तो है और इन कब्जों को हटाना चाहिए, लेकिन इसके साथ ही ऐसा भी बहुत सा जो कानून है, इस इस कानून के आने से बहुत से लोगों को इसमें गरीबों का फायदा भी दिखाई दे रहा है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।